अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और मेरी आप लोगों के लिए ये दुआ होती है कि अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे, अपने अपने घरों में हंसता मुस्कुराता रखे। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं और आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है मोटापा। क्या हम अपने मोटापे को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, हम अपने मोटापे को कैसे ख़त्म कर सकते हैं, या हम अपने आप को कैसे स्मार्ट और फिट रख सकते हैं, स्मार्ट स्मार्ट और फिट रख सकते हैं। तो आज की वीडियो में ये सारी चीज़ें डिस्कस होंगी। इसके अलावा मैं आपको बताऊंगी चंद मुफीद बातें मोटापे को ख़त्म करने के लिए या अपने आप को फिट रखने के लिए। इसके बाद मैं आप लोगों के साथ एक टी शेयर करूंगी जो कि मैजिकल टी होगी, जो कि आपका वेट को कम करने में आपकी बहुत ही ज़्यादा मदद करेगी। इसके साथ साथ आपको फिट रखने में भी बहुत ही ज़्यादा कारआमद होगी। वीडियो की तरफ जाने से पहले हमेशा की तरह मैं आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट करती हूँ कि जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे, साथ बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक चल पहुंच सके। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को छोटी छोटी सी कुछ जो है वो बातें आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रही हूँ जो कि आपको स्मार्ट रखने में, आपको अपना वेट ख़त्म करने में बहुत ही ज़्यादा मुफीद होंगी, बहुत ही ज़्यादा आपकी हेल्प करेंगी। तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि आप जब भी छोटी सी एक्सरसाइज मैं आपको बता रही हूँ कि आपने जब भी सोना है रात को और जब भी आपने जब सुबह मॉर्निंग में उठना है तो आपने क्या करना है, आपने एक काम करना है, जब भी आप सोने लगे आप अपने बेड पे लेटेंगे तो आपने क्या करना है, आपने अपने जो सांस है उसको अंदर की तरफ खींचना है पहले और फिर उसको आहिस्ता से आहिस्ता आहिस्ता स्लोली स्लोली निकालना है। जैसे मैं आपको करके दिखाती हूँ ऐसे, ठीक है जी, अगेन करके दिखाती हूँ, ठीक है जी, टेन दफ़ा आपने ये करना है। ठीक, इस एक्सरसाइज से आपका पेट जो है, बहुत सारे लोगों को या लड़कियों लड़कों को ये प्रॉब्लम होती है कि उनका पेट का जो है वो जल्दी भर जाता है। वो कहते हैं हम वैसे तो स्मार्ट है बट हमारा पेट जो बेली जो है फैट है वो ज़्यादा है। तो आपके बेली फैट बहुत जल्दी इससे ख़त्म हो जाएगी, लेकिन आपने इसको अपना रूटीन में करना है।
बहुत सारे मोटे लोग
जो होते हैं जिनका वेट बढ़ जाता है तो मोटा होना कोई गुनाह नहीं है, मोटा होना कोई ऐसा बुरा बात नहीं है, बट मोटे होने से आपके आपकी फ़िज़िकल जो है मसले बहुत ज़्यादा पड़ जाते हैं, जैसे आपके हार्ट का प्रॉब्लम हो गया, आपको बहुत सारे इश्यूज़ हैं जो मोटापे की वजह से आते हैं। ठीक है जी, आपने क्या करना है, अपने वेट को कंट्रोल में रखना है। ठीक है जी, देखिए जब हेल्दी लोगों को मैंने ये बताया, जब बहुत ज़्यादा फैटी थे, उन्होंने कहा जी हमसे हम डाइट कैसे करें। आपने डाइट बिल्कुल भी नहीं करनी, आपने डाइट इसलिए नहीं करनी, अगर आप डाइट करोगे कि एक जो है सख्त किस्म का शेड्यूल बना लोगे तो आप उसको ज़्यादा देर नहीं कर पाओगे। आपने क्या करना है, आपने सब चीज़ें खानी है लेकिन आपने उसको कंट्रोल में रख के खाना है, ठीक है। अगर आप रोटी खा रहे हैं, एक रोटी खा रहे हैं तो आपने उसको आधी कर लेनी है, ठीक है जी, आधी रोटी खाएं। इसके अलावा अगर आप फास्ट फूड खाते हैं तो जैसे आप पिज़्ज़ा खाते हैं, आपने पाँच छः जो स्लाइस खा लें, लेकिन जब आप डाइट पे हों, जब आप अपने वेट कम करना चाह रहे हैं तो आपने पिज़्ज़ा ज़रूर खाना है, तो बर्गर भी ज़रूर खाना है, बट आपने उसको जो है कम कर देना है, ठीक है जी। कोल्ड ड्रिंक जो है वो छोड़ दें, अगर ज़्यादा ही कोल्ड ड्रिंक पीनी है आपने तो ये जो टी मैंने आपको बताई है आप वो इस्तेमाल कीजिएगा, ये बहुत ही ज़बरदस्त है आपकी सेहत के लिए भी और आपके फ़ैट को ख़त्म करने के लिए भी बहुत ही अच्छी होगी और इंशाल्लाह जो है आपको इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। आ, इसके अलावा जो है आपने क्या करना है, एक्सरसाइज जो है आपने करनी है, छोटी मोटी एक्सरसाइज आप कर लें या यूट्यूब से देख लें, बिल्कुल लाइट लाइट आपने एक्सरसाइज करनी है। और एक्सरसाइज आपने रोज़ाना नहीं करना बैठ जाना ठीक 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 ठीक, आपने हफ्ते में दो दिन या तीन दिन, ठीक है जी, आपने एक्सरसाइज करनी है, बट आपने जो वॉक है वो रेगुलर करनी है। वॉक, I love walk, ठीक है जी, मुझे भी वॉक बहुत पसंद है, आ, मैं सिर्फ वॉक ही करती हूँ। और जहाँ आप वन रोटी खा रहे थे, हाफ आपने रोटी की, तो आपने रोटी को जो है अच्छी तरह चबा चबा के खाना है, यानी कि चबाने को आपने ज़्यादा देर लगानी है ताकि आपका पेट जो है जल्दी भर जाए। और सुन्नत नबी है कि आपने अपना जो खाना खाना है वो पेट की भूख रख के खाना है, ठीक है जी। आपने बिल्कुल उसको गले तक नहीं कर लेना कि आप जो है बाद में उठ भी ना सके। तो ये भी देखा रखा करें, जब भी आपने खाना खाना है तो आपने भूख रख के खाना है, ठीक है जी। इसके अलावा बहुत ही कॉमन से जो एक चीज़ है जो मैं यहाँ पे डिस्कस करना चाहूँगी कि मैंने देखा है बहुत सारे लोग जो है ना, अक्सर लोग जो है ना खाने से पहले भी पानी नहीं पियेंगे, बाद में नहीं पानी पियेंगे, बट जब वो खाना खा लेंगे तो वो डका डक डका डक जो है ना पानी जो है ना ढेर लेते हैं अंदर। तो आपको शायद ये बात नहीं पता कि ये आपके लिए कितनी नुकसानदेह, इससे मोटापा भी आता है, बहुत सारी बीमारियां भी आती हैं। और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है कि आपने खाने के बाद पानी नहीं पीना, खाने के पहले पानी पीना है, खाने के दरमियान में पानी पीना है।
तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताऊंगी आपने फ़ैट कटर टी कैसे बनानी है। उसके लिए आपको चाहिए सबसे पहले half teaspoon green tea, one teaspoon सौंफ चाहिए और एक इंच का जो टुकड़ा है दालचीनी का चाहिए और दो छोटी इलायची चाहिए ग्रीन वाली, ठीक है जी। उसके बाद आपने क्या करना है, पैन को चूल्हे के ऊपर रखना है और एक गिलास सिंपल पानी इसमें ऐड कर लेना है और ये चारों चीज़ें आपने इसमें डाल के इसको पकाना है। तो दोस्तों यहाँ मैं आपको बताती चलूँ कि इसमें मैंने ग्रीन टी यूज़ की है। ग्रीन टी जैसा कि आप सबको पता है कि वेट को कम करने में बहुत ही ज़्यादा अहम होती है। ये हमारे जिस्म की फालतू चर्बी को कुदरती तौर पर ख़त्म करती है। इसके बाद मैंने इसमें यूज़ किया है सौंफ। सौंफ जिस्म के अंदर फ़ैट को ख़त्म करती है, पेट को फ़ौरन कम करने में बहुत अहम होती है। सौंफ जिस्म के अंदर विटामिन को जज़ब करने में भी मददगार होती है, जिसकी वजह से ना सिर्फ वज़न कम होगा बल्कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होगा और वीकनेस भी नहीं होगी हमें। और दालचीनी इसमें मैंने यूज़ की है। दालचीनी जो है कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करती है, मैदे की तेज़ाबियत को ख़त्म करती है, वज़न को कंट्रोल करती है और इम्यून सिस्टम को अपग्रेड करती है। इसके बाद इलायची मैंने यूज़ की है सब्ज़ वाली। ये जिस्म के अंदर नुकसान देने वाले एसिड्स और मादों को ख़त्म करती है, आपके डाइजेस्ट सिस्टम को बहाल करती है। लास्ट में हम इस पे यूज़ करेंगे वन टीस्पून हनी का। अगर आप बिना मीठे के इसको पी सकते हैं, आप टेस्ट कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छा है। और उसके बाद हाफ लेमन जो है हम इसमें निचोड़ेंगे, स्प्रेड करेंगे, ठीक है जी, और इसको पी लेंगे। ये हमारे पीने के लिए तैयार है। और लेमन जो है वो भी बहुत ही ज़बरदस्त फ़ैट कटर होता है, कुदरती तौर पे ये भी हमारी फ़ैट को ख़त्म करता है।
और आपने इस टी को रात को सोने से पहले पीना है। आप यकीन माने आप इसको रेगुलर अगर आप 15 डेज़ इसको यूज़ कर लेंगे, 15 टू 20 डेज़ आपका 5 किलो वेट जो है 100% जो है वो ख़त्म हो जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ आपने हल्की फुल्की जो है आपने एक्सरसाइज ज़रूर करनी है, वॉक आपने ज़रूर करनी है। वॉक का टाइम अगर आप सुबह नहार मुँह आप वॉक करेंगे तो आपको बहुत ही बेस्ट रहेगा। अदरवाइज़ आपके पास जब भी टाइम हो आप इसको वॉक कर लें, ठीक है जी, वॉक करें। और एक्सरसाइज जो है वो भी आप लाइट सी लाइटली जो एक्सरसाइज है वो आप ज़रूर कर सकते हैं। इतनी हार्ड एक्सरसाइज करने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप ये टी लें और साथ जो है आप हल्की फुल्की वॉक कर लें तो आपका वेट जो है बहुत जल्द जो है कंट्रोल में आना स्टार्ट हो जाएगा।
तो आई होप।
होप आपको आज की मेरी वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर देना है आपने। और इसके अलावा आपको लगे आपके इर्द गिर्द जानने वालों में, फ्रेंड और फैमिली में किसी को मोटापा है या कोई फिट रहने के चक्करों में रहते हैं, ऑलमोस्ट सभी रहते हैं, तो उनको आपने ये शेयर ज़रूर करनी है मेरी वीडियो। इसके लिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करती रहती हूँ हमेशा से ही। और जी इसके बाद जो है हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, एक अच्छे से टॉपिक के साथ और एक अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह, बाय बाय।